नमस्कार, capital TV uttar pradesh में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। आज बात उन चार नेता, अपराधी, आतंकी और जिहादी की करेंगे जो आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसा है। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, पूरी डिटेल में इनका कच्चा चिट्ठा खोलूंगी। तो चलिए बताते हैं आज के वो कुछ नाम जो चक्रव्यूह के चक्र में आ गए। वो है Akhilesh yadav. दूसरी खबर में बात Atiq Ahmed की, तीसरी खबर में बात आरोपी अनवर की, चौथी खबर में बात हिंदू विरोधी स्कूल की। सबसे पहले बात Akhilesh yadav की। Akhilesh yadav हाल ही में किसी निजी काम से Mumbai दौरे पर थे। इस बीच उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात की और फिर फ्लाइट से लखनऊ के लिए निकल गए। इस दौरान उन्होंने कहा कि पिछड़ों, दलितों और अल्पसंख्यक मिलकर NDA को सत्ता से बेदखल कर देंगे। उन्होंने कहा कि सपा यूनिफॉर्म सिविल कोड ucc के खिलाफ है। सपा प्रमुख ने बात करते हुए कहा कि जब से मैं Mumbai दौरे पर आया हूं तब से यह खबर चल रही है कि कुछ पार्टी लीडर से मैं मिलने वाला हूं, लेकिन सभी चर्चाओं में सबसे बड़ी चर्चा महाराष्ट्र की रही। आने वाले समय में देश की राजनीति से भारतीय जनता पार्टी का सफाया होगा। अखिलेश ने कहा कि एक कार्यकर्ता ने टमाटर बेचने को लेकर आवाज उठाई, न्यूज बनाई तो उसे थाने में बंद कर दिया गया। हम कह रहे हैं कि टमाटर महंगा है तो क्या हमें जेल भेजा जाएगा? इस बार NDA को हटाने का काम PDA करेगा। samajwadiparty ucc के खिलाफ है। हमारा संविधान, हमारा लोकतंत्र मजबूत हो। उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पारिवारिक कार्यक्रम के लिए आया था, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि जब से Mumbai का कार्यक्रम बना हुआ है उस दिन से खबर चल रही है कि मैं कुछ नेताओं से मिलने वाला हूँ। महाराष्ट्र में काफी चर्चा है, फेरबदल हुआ है। उसके बाद ये खबर चल रही है कि यूपी से समाजवादी पार्टी टूटने वाली। मैं कहता हूं कि आने वाले दिनों में bjp खत्म हो जाएगी। इस बार NDA का सफाया PDA करेगा, ये bjp का सफाया करेगी। साथ ही अखिलेश ने कहा कि किसान परेशान है और उसके बिना अर्थव्यवस्था नहीं बन सकती। ये सरकार ऐसी है कि अगर टमाटर की खबर दिखा दी जाए तो हड़बड़ा जाती। आज कितनी महंगाई, आटा, चावल, दाल और पेट्रोल सब महंगा है और सरकार कुछ लोगों को प्राइवेट करके फायदा देने के काम कर रही। bjp समाज को तोड़ने का काम करती, समाज को बांटने का काम करती। हालांकि सरकार को घेरना Akhilesh yadav की पुरानी आदत है। गलती किसी की भी हो लेकिन उनके निशाने पर हमेशा सत्ताधारी पार्टी ही रहती।
दूसरी खबर में बात Atiq Ahmed की। माफिया Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ की हत्या के बाद छोटे बेटे Ali Ahmed ने पिता का काला कारोबार संभाल लिया। अब Ali Ahmed के खिलाफ करेली थाने में रंगदारी वसूलने का मुकदमा दर्ज हुआ है। करेली थाने में 50 लाख की रंगदारी मांगने और जान से मारने की धमकी देने का मुकदमा दर्ज हुआ है। मामले में Ali Ahmed समेत छह लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है। अभी अतीक का बेटा अली प्रयागराज की नैनी सेंट्रल जेल में बंद। पीड़ित दानिश शकील और उसकी बहन गजाला बेगम ने अली से अपनी जान को खतरा बताया है। वहीं जीटीबी नगर में गजाला बेगम के नाम से करोड़ों का प्लॉट, Ali Ahmed इस प्लॉट पर कब्जा कर अपना कार्यालय बनाना चाहता है। अली की ओर से गजाला से प्लॉट बेचने को कहा गया था। जब गजाला तैयार नहीं हुई तो अतीक के गुर्गों ने फर्जी कागजात तैयार करा लिया। अतीक के गैंग आईएस 227 में शामिल सैफ और फैज को Ali Ahmed ने जमीन किसी कीमत पर ना छोड़ने का निर्देश दिया था। वहीं सैफ और फैज ने गजाला और दानिश शकील को धमकी दी थी कि अगर प्लॉट चाहिए तो 50 लाख रुपए देने हो या फिर पूरा प्लॉट हमारी कीमत पर बेच दो। वहीं गजाला बेगम और उसके भाई दानिश शकील ने अतीक के गुर्गों और बेटे Ali Ahmed से जान का खतरा बताया है। गजाला बेगम की ओर से भाई दानिश शकील ने अतीक के बेटे Ali Ahmed, परवेज अंसारी उर्फ परवेज अटाला, मोहम्मद सैफ, मोहम्मद फैज, शमीम मौलाना और महफूज मंसूरी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई। वहीं करेली थाना पुलिस ने आईपीसी की धारा 420, 120 बी, 506, 467, 468, 471, 447 और 387 के तहत एफआईआर दर्ज की। आपको बता दें कि Atiq Ahmed के साथ Naini agriculture university shoot out मारपीट में भी सैफ और फैज शामिल थे। करेली थाना पुलिस मुकदमा दर्ज कर पूरे मामले की छानबीन में जुट गई। जेल में बंद से किन किन गुर्गों और प्रॉपर्टी कारोबारियों ने अली से मुलाकात की है, पुलिस इसका भी पता लगा रही। तीसरी खबर में बात आरोपी Mohammad Anwar की। Karnataka पुलिस ने सैंतालीस साल के सैयद Mohammad Anwar को गिरफ्तार किया है। उसके फोन पर बेंगलुरु की एक मस्जिद पर आतंकी हमला होने का झूठ फैलाया था। कहा कि मस्जिद में बम रखा गया है। पुलिस ने पूरी मस्जिद छान मारी पर बम कहीं नहीं मिला। आखिरकार कॉल करने वाले अनवर तक पुलिस पहुंचने में कामयाब रहे और 10 जुलाई 2023 को उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। पूछताछ में उसने बताया है कि मस्जिद में रहने की वजह नहीं मिलने के कारण उसने ये झूठ फैलाया था। दरअसल सूत्रों के मुताबिक सैयद Mohammad Anwar मदरसे चलाने के नाम पर लोगों से चंदा वसूलता है। वहीं 5 जुलाई को वो बेंगलुरु के शिवाजी नगर इलाके के आजम मस्जिद भी पहुंचा था। वहां उसने मस्जिद कमेटी से रुकने की जगह मांगी, लेकिन मस्जिद के कर्मचारियों ने उसे वहां रुकने की अनुमति देने से इनकार कर दिया था। इससे नाराज होकर वो बेंगलुरु के मैजेस्टिक बस स्टैंड से बस पकड़कर आंध्र प्रदेश के कुर्नूल जाने वाली बस में सवार हो गए।
इसके बाद जब बस बेंगलुरु के बाहरी इलाके देवनहल्ली के पास पहुंची, तब उसने पुलिस हेल्पलाइन नंबर 112 पर फोन किया। पुलिस से कहा, मस्जिद के अंदर आतंकियों ने बम रख दिया है। सूत्रों के मुताबिक उसने पुलिस को फोन कर सारी जानकारी उर्दू में दी थी। मस्जिद में बम होने की जानकारी मिलने के बाद आसपास के इलाके में दहशत का माहौल बन गया। Police fire brigade, emergency service, बम निरोधक दस्ता, डॉग स्क्वाड समेत तमाम एजेंसियां एक्टिव होकर मौके पर पहुंच गई। मस्जिद को खाली कराकर चप्पे चप्पे की जांच कराई गई। आसपास के इलाके की भी छानबीन की गई, लेकिन कुछ भी नहीं मिला। इसके बाद पुलिस ने तलाशी अभियान बंद कर कॉल करने वाले की तलाश शुरू की। शुरुआती जांच में सामने आया कि आरोपी ने बेंगलुरु के बाहरी इलाके से फोन किया था। जिस फोन से कॉल किया गया था उसकी लोकेशन जांच के दौरान हैदराबाद में मिली। वहीं इसके बाद पुलिस ने फोन को ट्रैक करते हुए आरोपी को गिरफ्तार के लिए टीम गठित की। कई जगहों पर छापेमारी के बाद फोन की लोकेशन आंध्र प्रदेश के कुरनूल में मिली, लेकिन बाद में लोकेशन बदल गई और फोन तेलंगाना के महबूब नगर में ट्रैक हुआ। इसके बाद पुलिस ने महबूब नगर से अनवर को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ से पता चला है कि Mohammad Anwar महाराष्ट्र का रहने वाला है। चौथी खबर में बात हिंदू विरोधी स्कूल की। Madhya Pradesh के इंदौर के एक प्राइवेट स्कूल में Tilak लगाने पर हिंदू छात्र की पिटाई का मामला सामने आया है। पीड़ित छात्र का आरोप है कि प्रिंसिपल और महिला टीचर ने न सिर्फ उसे पीटा बल्कि दोबारा टीका लगाकर स्कूल में न आने की चेतावनी भी दी। बता दें कि आरोपी टीचर का नाम पद्मा सिसोदिया है। उन्होंने Tilak को धर्मवाद बताते हुए इसे स्कूल में बढ़ावा न देने का ऐलान किया है। दरअसल सूत्रों के मुताबिक मामला इंदौर के धार रोड का है। मामला बाल विज्ञान शिशु विहार हायर सेकेंडरी स्कूल का है, जिसके प्रिंसिपल ओम प्रकाश सिंह है। बताया जा रहा है कि यहाँ छह से सात छात्र माथे पर Tilak लगाकर पढ़ने गए थे। इस दौरान महिला टीचर पद्मा सिसोदिया की नजर बच्चों पर पड़ी। उन्होंने Tilak लगाए सभी बच्चों की पिटाई कर दी। सभी बच्चों के Tilak को पोंछा गया। आगे से किसी को भी स्कूल परिसर में भी माथे पर टीका न लगाने की चेतावनी दी गई। वहीं एक बच्चे को तो टीचर पद्मा सिसोदिया ने स्कूल के बाहर भी कर दिया। आरोप यह भी है कि टीचर ने बच्चे का नाम काटने की भी धमकी दी। जब इस मामले की जानकारी बच्चों के घर वालों को हुई तो वह स्कूल पहुंचे। उन्होंने प्रिंसिपल ओम प्रकाश सिंह के इस मामले की शिकायत की। उन्होंने कहा कि वो अपने बच्चों को स्कूल से पहले मंदिर ले जाते हैं, टीका मंदिर में लगाया जाता है। बताया जा रहा है कि इन दलीलों का प्रिंसिपल पर कोई फर्क नहीं पड़ा। उन्होंने टीचर पद्मा सिसोदिया का ही पक्ष लिया। साथ ही उन्होंने जिला अधिकारियों के आदेश का हवाला देते हुए अपने स्कूल में धर्मवाद को ना बढ़ावा देने का ऐलान किया। मामले के सामने आने के बाद शिक्षा विभाग ने स्कूल के मैनेजमेंट को छात्रों की धार्मिक भावनाओं के सम्मान की नसीहत दी।
वहीं इंदौर के जिला शिक्षा अधिकारी मंगलेश कुमार व्यास के मुताबिक उनसे बातचीत के दौरान स्कूल के प्रिंसिपल ने घटना पर दुख जताया। वहीं मामले की जांच चल रही है, दोषी पाए जाने पर कार्रवाई होगी। फिलहाल के लिए चक्रव्यूह में मेरे साथ इतना ही। कल फिर कौन किसके चंगुल में फंसेगा, नए मुद्दों के साथ फिर पेश होंगे। आप बने रहिए capital tv uttar pradesh के साथ। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।